Morning glory, Aparajita, cypress vine, railway creeper.
Hello friends, ये है morningglory और ये मैंने सीड से ग्रो की है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी चार ऐसी वाइन्स जिन्हें आप सीड से ग्रो कर सकते हैं।
और ये हमेशा आपके पास बनी रहेंगी। ये वाइन तो परमानेंट नहीं है, पाँच से छः महीने का लाइफ साइकिल होता है, लेकिन इनके सीड्स जो पक के झड़ते हैं सॉइल में तो वो अपने आप सेल्फ सीडलिंग से ही आपका पूरा garden भर देंगे। तब आपको उठा उठा के फेंकने पड़ेंगे। वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। सेल्फ सीडलिंग से भी ग्रो हो चुका है एक प्लांट और सीड से मैंने ग्रो किए हैं, वो भी मैं दिखाऊंगी। ये मैंने नवंबर में ग्रो किया था और नवंबर से लेके मार्च तक इसमें फ्ला, दिसंबर से मार्च तक इसमें फ्लावरिंग हुई है और अभी मैंने फिर से इन्हें ग्रो कर लिया है। तो ये देखिए, अभी कुछ दिन पहले मैंने शेयर किया था समर्स के सीड्स कैसे ग्रो करें और ट्रू लीव्स भी आ चुकी हैं morningglory में और आज मैं इनकी सीडलिंग्स लगा दूंगी। और जितने चारों प्लांट्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, चारों की जो सीड जर्मिनेशन रेट है ना 99%, इवन आप बिगनर्स हैं तब भी आप ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इनके सीड्स काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ, अगर बड़े सीड्स होते हैं ना तो वो ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। आप ये सोच लीजिए कि अजवाइन में आप स्प्राउट अगर निकालें तो वो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, लेकिन मूंग की दाल में, चने में ईज़िली स्प्राउट निकल आते हैं। बस आप उसी से समझ सकते हैं कि जो बड़े सीड्स होते हैं ना वो ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। और सेल्फ सीडलिंग्स मतलब ये जो बीज पक्के ज़मीन में गिरते हैं ना तो वो अपना आप ही ग्रो हो जाते हैं, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, कलेक्ट करके रखने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अब मेरी उस वाइन में सिर्फ सीड सीड्स ही लगे हुए हैं और प्लांट अपनी सारी एनर्जी सीड्स बनाने में ही लगा रहा है। अगर मैं सीड पॉट कट कर दूं तो अभी फिर भी ये रिवाइव कर जाएगा, लेकिन देखिए क्या ज़रूरत है। नीचे एक आपको प्लांट दिख रहा है, सेल्फ सीडलिंग से ग्रो हो चुका है। तो ये इसी तरह से अपनी, ए, आपके पास हमेशा garden में बना रहेगा। और आप देखिए इतने सारे सीड्स मुझे मिल रहे हैं कि मैं <laughs> इनका बिजनेस भी स्टार्ट कर सकती हूँ। मतलब एक वाइन से आपको इतने सीड्स मिल सकते हैं कि आप फिर लास्ट में आपको उठा उठा के ये फेंकनी ही पड़ेंगी वाइन्स। तो अब मैं कुछ सीडलिंग्स को ज़मीन में लगाऊंगी, तो उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, सीडलिंग्स को ग्रो बैग्स में, ये छोटे-छोटे जो ग्रो बैग्स, कुछ तो मैंने दूध के पैकेट्स लिए हुए हैं और जो पौधे लगे आते हैं उन्हें भी मैं कोशिश करती हूँ बिना काटे निकालूँ पौधे, तो उनमें मैं ट्रांसप्लांट कर दूँगी। सॉइल वही सिंपल सॉइल है, वेल ड्रेन सॉइल है। आ, एक भाग सैंड होता है, मेरी जो garden सॉइल होती है, एक भाग कंपोस्ट आप ले लीजिए और एक भाग garden soil, उसमें लगा दीजिए। बस इस तरह से एक एक सीडलिंग्स निकाल निकाल के मैंने ट्रांसप्लांट कर दूँगी। तो मैं लगभग ये आठ सैपलिंग्स हैं जिन्हें ट्रांसप्लांट कर रही हूँ और कुछ और अभी भी जर्मिनेट हो रही हैं, दो तीन और, उन्हें मैं सीडलिंग्स ट्रे में ही छोड़ दूँगी अभी। और सिर्फ ये जो थोड़ी बड़ी हो चुकी हैं, थोड़ी जब दो से तीन इंच बड़ी हो जाए ये जो सैपलिंग्स, तभी आप ट्रांसप्लांट कीजिए, एकदम छोटी को नहीं करिए। जाड़ों में चल जाता है, लेकिन क्योंकि अभी गर्मी बहुत तेज़ होने शुरू हो चुकी है तो ये जो छोटी सैपलिंग्स अभी मुझे तीन चार और दिखाई दे रही हैं, इन्हें मैं सीडलिंग्स ट्रे में ही छोड़ दूँगी। अभी इनको मैंने ट्रांसप्लांट किया है तो लगभग एक हफ्ते तक इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखूँगी, मॉइस्चर बना के रखूँगी, बस यही आपको ध्यान देना है। और उसके बाद जब इसमें अच्छी ग्रोथ हो जाएगी तो फिर मैं इन्हें सॉइल में लगा दूँगी। उसका वीडियो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और पहली बार जब मैं पानी दे रही हूँ तो फंजीसाइड मिला हुआ पानी दे रही हूँ, जिससे ये जो सीडलिंग्स हैं ये ख़राब ना हो। दूसरी आप लगा सकते हैं अपराजिता की वाइन को सीड से, ये भी बहुत इजीली सीड से लग जाएंगे और बहुत कलर्स अब मिलने लगे हैं, सिंगल पेटल डबल पेटल सब तरह के फ्लावर्स आ रहे हैं, तो बहुत इजीली ये भी सीड से ग्रो हो जाती हैं। इनका भी जर्मिनेशन रेट बहुत हाई होता है। और अपराजिता की वाइन परमानेंट है, अगर आप ज़मीन में लगा दें हमेशा आपके पास बनी रहेगी, लेकिन जब हम गमले में लगाते हैं ना तो इसकी लाइफ दो से तीन साल तक ही है, उसके बाद ही ख़राब हो जाएगी। तो उस कंडीशन में भी आप सीड्स कलेक्ट कर करके रखिए अपराजिता के। और ये देखिए मेरी लास्ट ईयर की वाइन अभी तक अच्छी बनी हुई है और इसमें बड्स बनने की भी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट जस्ट होने ही लगा है। अभी तक मैंने इसे फर्टिलाइज़ नहीं किया है क्योंकि हमेशा ही मेरे garden का वर्क स्लो चलता है किसी न किसी कारणवश, घर सर घर में कोई फंक्शन या कोई ये, तो मैं मेरा garden का प्रोसेस हमेशा ही स्लो चलता है इसी कारण, क्योंकि आ, मेरी ये हॉबी है, मतलब मैं लेज़र टाइम में एंजॉय करती हूँ, इस तरह से कोई कंपटीशन में नहीं हूँ कि टाइम पे ही करना है। तो अभी मैं धीरे धीरे सबको फर्टिलाइज़ कर रही हूँ, तो इसे भी जल्दी फर्टिलाइज़ करूँगी। और केयरिंग टिप्स मैं आ, लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। अगली vine railway creeper same morning glory की ही फैमिली से बिलोंग करती है। जो फूल होते हैं लेवेंडर कलर के होते हैं और थोड़े से बड़े साइज़ के होते हैं। आप जब भी ट्रेन से कभी अगर जर्नी करते होंगे तो आपने देखा होगा ट्रेन की पटरी के साइड साइड में बहुत उगे रहते हैं ये वाइन, तो शायद इसीलिए इसका नाम रेलवे क्रीपर पड़ा है, आ, पता नहीं। लेकिन इसके सीड्स भी अगर आपको कहीं मिल जाए ना इजीली ग्रो कर सकते हैं, परमानेंट इसी तरह से हमेशा आपके पास बनी रहेगी। और फिर उसके बाद अगली वाइन है cyprusvine. Cyprusvine के सीड्स मैं अभी ढूंढ रही हूँ, ऑनलाइन तो मिलते हैं लेकिन वो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, तो मैं ऑफलाइन ही कोशिश करती हूँ।
आ, मिल जाए तो बेटर है। और cyprusvine में भी काफ़ी सारे कलर मिल जाएंगे वाइन में, और सीड से इजीली ग्रो हो जाती है। वो भी सेम इसी तरह से हमेशा जैसे morningglory है ना, एक साइकिल के बाद दूसरा और नया प्लांट ग्रो होता रहता है सेल्फ सीडलिंग से, वैसे ही हमेशा परमानेंटली आपके पास ये चारों वाइन बनी रहेंगी। और इस तरह से सीड्स कलेक्ट कर कर के शेयर भी करते रहिए।